सुष्मा जी स्वागत है आपका नमस्कार मैं जी नमस्कार आप कहां से बात कर रही है मैं मैं हर्यानाम बाला से बात कर रहे हैं जी मैं आपका सवाल हंजी मैं सर को नमस्कार मेरा सुष्मा जी स्वागत है हमारे प्रोगाम में हाँ जी सर, परसों फोन किया था मैंने आपको, बेटी के बारे में, सर हाँ जी, तो वो लाजवन्ती के भी बताये थे सर आपने वो देर ही हूं मैं इसे, तो हलका सा मतलब फरस लगा है, तर मैंने फोन इसलिए किया है भी आप उसके लिए दुआ करो, आपकी दुआ बहुत है, जी, बहुत बहुत धन्यवाद और फाइदा भी शुरू हो गया, सुश्मा जी, दो दिन में आपको फाइदा भी शुरू हो गया, भगवान की आप पर बहुत महरवानी है, और जिन पर भगवान की महरवानी होती है, वो लोग इसलायक होते हैं, कि उन से दुआ के जब ज़ा ता हूं कि मेरे लिए भगवान से प्रात्मा करें कि मैं आपकी सेवा और ज्यदा कर सकूं बल्ल आप ने मुझे आपने मुझे कहा है तो देखिए मेरे प्रोगाम में या मुझे में और दूसरे लोगों में यही फर्क है कि आप मुझे दूआ के लिए कहें या ना कहें मैं आप लोगों के लिए अपने यानी मश्वरी के साथ दूआ भी खामशी से करता हूँ और रोज करता हूँ कि ये भगवान मेरे साथ जो वीवर चुड़े हुए है अगर तुझे मेरी लाज रखनी है तो मेरे बताय हुए मश्वरे में उनको फाइदा लिखते है उनको हुकम दे दे उन दवाओं को उन मश्वरों को कि उन मरीजों को फाइदा दे दे शायद इसी का असर हो और मैं विशेज दूआ भी करूँगा कि आपके बच्चे को फाइदा हो जाए दिल्ली से हैं लाजवंती जी स्वागत है आपका हालो लाजवंती जी आपको मेरी अवाज मिल पा रही है आपका तो नाम लाजवंती जी दवाव वाला नाम है पहले भी शायद बात हुई आप से कोई प्रोगाम ऐसा नहीं कि मैं आपका नाम न लेता हूँ पहले पर नाम आपने करद दिया ता नाम लिया था बहुत बहुत नमस्कार आपको आपके चड़नों में स्वागत आपका बहुत नहीं कि मैं उसकार की मेरे दीन सवाल है आप से एक तो जो गौन मौरिंगा है तो यह सफेद वाला जो आप देते हैं हमने पेड से निकाला है वो तो फुड़ा ब्राउन का ररगा होता है और जो काला गों तो यह पूंच पेड़गा होता है ठीक है और एक मेरे दामाद के दोस्त हैं उनकी उमर होगी कोई 55-56 साल और उनके पैर में गैंगरी नों हो गया है उनके प्यार काटने की नहीं बता रही तो उनके लिए प्रॉट पताईया आप जिसली तो देखिए जो गॉन मॉरिंगा है यह जब फटिलाइजर में पैदा होता है तो ऐसा होता है जैसा आपको मिलता है पेड से और वो प्रोसीस प्रोसेस नहीं हुआ होता तो इसको इस्तिमाल करते हैं यह जो गॉन मॉरिंगा है इसको जब हम तीन साल तक किसी खेत में फटिलाइजर नहीं डालते हैं और गोबर की खाद और और और्गैनिक खाद जो डालते हैं जिसे और्गैनिक कहते हैं तो वो ऐसा होता है जैसा मैं बताता हूँ और जो आप बता देते हैं वो एक process वाला होता है और उसी को असली माना ज़ए असली इसको भी माना जाता है लकिन यह किसी काम का नहीं है सिवा कि आपको withamin c वगयरा दे दे और दूसरा स्वाल आपका कि सियाह कौन से पेर से आता है यह आबनूस का पेड होता है इस पेड से कभी किस जमाने में जब मैटल नहीं था मैटल की बासरी वगएरा मैटल का प्रियोग शुरू नहीं हुआ था उस जमाने में इसकी लकड़ी से बासरी बनती थी ये बिलकु काला होता है काली बासरी होती थी और अब मैटल वगरा चल पड़े हैं लेकिन अभी भी किसी किसी के पास वो बासरी मौजूद रहती एक बिल्कुल काले रंग का पेर जिससे काला गौन निकलता है उसे ही गौनसिया कहते हैं और एक कोशिश कर सकते हैं वादा कुछ नहीं उनको डॉक्टरों की दवा है मरीज को और एक चुटकी नमक जैतून एक चुटकी खाने का सोड़ा दो गिलास पारी में मिलाकर एक चम्मच अलसी दें एक टाइम दिन में या दो टाइम लगातार दें कुछ फाइदा हो तो हमसे आप बात करते रहें पर ना आप डाक्टरों की बात मान सकते हैं जम्म नमश्कार जी नमश्कार से मैड़ में हम हकीम सुलिमान जी का प्रोड़ा देखते हैं हम नमबर की जिनको मैं मला रहा था मिलनी रहा था आप सिक आपके सामने हाजिर हूं बताए यह क्या सवाल है इस सर्व हमने मागवाना था नमक जैतून पे जैतून का सिर्का गोन बरि करें दूसरा जी नमबर आ रहा है उस पर किसी रोक के बारे में अगर आपको कोई सवाल करना है तो हम आपके सामने हाजिर है कोई भी सवाल कर सकते हैं और के लिए हल्प नाइन नमबर लीजे उन पर बात करें आपकी मदद की जाएगी अगले कॉलर है हमारे साथ स्वागत है आपका अई हनालो है वाले कम सलम आपका नाम क्या है जी मेरा नाम अवर्ण को जbon बताइए 20 मों काटना मुझे दिखक्त यह हो रही कि मेरो गैस बनो महत जादो और मैंने अंडर कोपी भी परागी और एट्राफोन भी मेरे कहीं हो लिए एट्राफोन मुझे लिए और पचेजिया वो और कोई बाद में आपती तो जी अब गैस जो बनोना वो ना तो बाहरो और ना तलग हो बस तो पसलियों महीं चड़ा रहो गया तो अच्छा गूप नहीं लगती बिल्गूल भी और कहना नो यह दिखक्त मेरे पेड मों बस जो गैस बनो बना पार तो बाद में पूछो अर्पिसाद दी बहुत कम हो मुझा चीक ठीक और कोई तो सवाल नहीं है अब कह रही थी ना काठी हो मत हम लोग नहीं काठ तकते फोन यह काठने वाला दूसरा डिपार्टमेंट है हमारे पास तो आ गया तो हमें होकुम होता है कि अच्छे से बात करें नहीं तो हमें निकालने प्रोग्राम से तो काठने वाला कोई और है अच्छे देखिए यह बहुत अच्छा किया अफरोज आपने के अल्टा साउंड करा लिया ताके हमें भी इत्मिनान हो गया कि जाहिरी तोर पर कुछ भी नहीं है अच्छे देखिए वरम हो जाता है पे ग्रस्त हो जाते है एक बड़ा अच्छा नस्खा है आप तो ग्रहनी है और चे चीजें आपके किचन में मौजूद हैं और चे चीजें कौन सी है लिख लो जी अगर पैनवेर लेकर बैठे हो तो लिख सकते हो और एक यह व साफ सौट जीरा सौफ सौट जीरा जवाइन धनिया में थी चीजिज़ेंा आपके किचन में याद सौफशॉट जीरा जवाइन धनिया में थी चाफ़ें दो बार मैंने बोल दी SCP और एक बार बोल देता हूं आपकी भाशा से मुझे लग रहा है कि आप पताने लिख पाओगे या नहीं सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया मेती सौ सौ गिराम खरीद कर पाउडर बना लो और जी पाउडर बना के एक डबे में करके रखो एक आता है नमक जैतून नमक जैतून याद रखो जी के एक नमक विशेश है जो स्वाद में नमकीन ही नहीं होता ये अलग से सौ गिराम खरीद लो एक चुटकी नमक जैतून दो गिलास पानी में डालो दो गिलास पानी में एक में नहीं मिक्स हो जाता है असानी से नमकीन भी नहीं होता है हलका सा कड़वा या खारा सा होता है यह जो छे चीज़ों का पॉडर बनाया है यह एक चमच खा लो और यह दो गिलास पानी पी लो दिन में एक दफ़ा या दो दफ़ा बस काफी है अब यह रोजाना एक बार जरूर लो ज गैस पास नहीं होती है जिन लोगों को इस तरीकी की प्राब्लम होती है तो क्या यह भी संकेत है कि आपको कोई बहुत बड़ा रोग होने वाला है अगर हमारी गैस पास नहीं होती है अगर हमारी गैस पास नहीं होता उसमें कोई भी खत्रा हो सकता है यह गैस इतनी पावर होती है कि ये कहीं भी परिशान कर सकती है इसको लेने सबसे पहले तो आपको गैसी पास होने लगती है आदा एक गंटे में आपको अच्छे से गैस मास होगी जो लेटीन है वो आगे सरकना शुरू हो जाती है और वरम हो तो वो दूर होने लगता है कहीं भी सैलिंग हो जाती ना वरम और लीवर को मजबूर करते हैं ये के ठीक से काम कर और मैदे को हजम का हुकम देते है ये निस्वा और आतों में बल देते हैं कि वो जल्दी से गैस पास करके इसको सही वक्त पर लैटीन हो जानी चाहिए ये इन्फ इन ही खायर लगता है शेहत का भी खायर लगता है आप इसे इस्तेमाल करें आप इसे फाइदा उठा सकते हैं बिना वर्मा जी जुड़ गयी है हमारे साथ स्वागत है आपका नमस्कार मैं मेरे दो सवाल पूछी में ने गोंस दिया लिया था और इसको एक मेहन हो गया मेरे पार सुभे बहुत टाइट हो जाते हैं, कलना मुस्खिल हो जाता है, पर मुर्ते नहीं है, और दूसरा ताओ मेरे लड़की के ठाराइड है, और उसके बाड़ी में स्ट्रेच मार्ट कर रहे हैं, स्ट्रेच मार्ट बाड़ी में स्ट्रेच मार्ट बाड़ी में स्ट्रे मैं आप बात कीजिए बीना जी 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 मैं ये बताइए कि आपके पैर पहले भी टाइट रहते थे या अभी हुए हैं अचे दर्द की दवा आप खाते थे वो छोड़ दी आप न भी खाते हैं अभी खाते हैं अभी कितनी बार खाते हैं पहले की तरह या कम हो गई कुछ दो नौप करणों खाते हैं तर्म हो 2 ग्राम, सब्सक्राइब कृक्त हो सब्साद में खाते हैं हैं लेकिन अभी दो महीने की दवा और है आपके पास, वजन ना उठाएं, मेहनत ना करें, वेस्टन टॉालेट कुर्सी वाला शोचाले इस्तिमाल करें, और आप ये इस्तिमाल करते हुए, आप लगातार भगवान से मदद मागें, वजन बिल्कुल ना उठाएं, जाड़ू प कम करने, जिनको वो निशानात आगे हैं, उनके लिए आप अलसी और इसको हलका सा भून कर, अलसी को, एक चमच अलसी और एक चुटकी, नमक जैतुन के पानी के साथ, रोजाना एक बार लिया करें, उनको फाइदा होना मुम्किन है, थायराइड, हकीम सार्ण, अगर थायर भी है, तो एक चमच धनिया, आदर चमच अलसी और एक चुटकी नमक जैतुन, लगातार दिन में दो बार, सुबह निहार मूँ और रात को सोते वक्त दें, तो उनके भी दोनों रोगों में फाइदा होना मुम्किन है, लेकिन जल्दी मत करना साथ-ाथ महीने भी लग सकते कारा नहींते है, आदर चुटकी मत करना साथ-ाथ महीनिता है, जा एक चुटकी मत करना साथ-ाथ में चुटकी दें भी हैश्